नमस्कार स्वागत हमारी यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाने वाले बहुत ही सिंपल डाल रेस्प्रीट और बहुत ही जल्दी बनके तयार हो जाएगा बिल्कुल इसमें जंजट नहीं है तो सबसे पहले हम डाल को दूलेंगे और दूलें इसको दो पानी से इसके बास में अंदरा से 20 नट हो चुके हैं अब देख लेते हैं अब देखिए दाल थोड़े से फूल गया है अब इसको और हम अच्छे से मसल लेंगे और मसल करके अच्छे से धूलेंगे फिर इसको दो पानी से धूलना है इसको अब हमने दो पाने से धूर लिया है अब चलतें इसको बनाते हैं तो कूकर लेंगे कूकर गरम हों जायागा इसमें डाल देंगे एचम bus गी घी के जगहपे अब कोई cooking Empree ले सकते हैं अब गी गरम हो गया है इसमें डाल देंगे जीरा साथ में डाल देंगे एक तेज़ पत्ता। इसे बार डालेंगे लहषन आपन२ ind pip Original चुर्पकि एंटल सकते हैं इस में वक्ष्पकर लाल मिच हम कर जगाद पर हरा मिच भी याफ सकते हैं और थोड़ी से Gotta अब इसके बाद जो हमने दाल को भिगो के रखा हुआ है उसको इसमें डाल देंगे अब इसको बाद में तड़का लगाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी अभी दाल बनके त्यार जाएगा इसमें पानी डाल दीए जितना आप लोगों को दाल पसंद है इतना आप लोग पाई डाल सकते हैं का धहिसे बाद में हालदी जाल देंगे और नमक जाल देंगे हम अहीं को हम चला लेंगे तैंग्यों हो आप अब इसके बाद यतनी डाल इसको कौन्टिटी हिसाब से हम सीटी लगा लेंगे तीन डालें लिए São agreement कुकर का अपने से निकल जाने य सु कि भाद को खोलेंगे जिन लोगो यूरिकीशिट की प्राब्लम अी से भिष्ण के अच्छ से दूल के बनाएंगे تpend सक्क्रालीक थोड़ी कम रहे गी इसके बाद देखिए मैंने दाल को चला लिया है और इसके बाद उसरी बरतन में निकाल देंगे और इसमें तड़का लगाने कोई ज़कता नहीं है और दाल भी बहुत जल्दी बनके त्यार हो जाती है जो दाल जब भीग जाती है तो बहुत जल्दी से पक जाती है उमीद है